हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं आपका चैनल Share Bazar विद Ayush. और दोस्तों इस वीडियो में बात करने वाले हैं एट्थ नवंबर यानी आज की करंट ग्रे मार्केट प्रीमियम्स के बारे में एंड डेफिनेटली जो भी अपडेट्स आईपीओ रिलेटेड है उसके अंदर डिस्कशन करेंगे ही करेंगे। इस वीडियो में दोस्तों uh, चर्चा करने वाले हैं सबसे पहले प्रोटीन ई गवर्नमेंट के बारे में, क्योंकि आज लास्ट डे है, Ask Automotive का सेकंड डे है, ESAF Small Finance का क्या allotment आज आने वाला है और डेफिनेटली एस एम ईज में भी काफ़ी एक्शन है। तो वीडियो को दोस्तों पूरा ज़रूर देखिएगा। टाटा टेक आईपीओ के ऊपर भी एक अपडेट सा हम कह सकते हैं कि क्या आया है वो भी हम जानने वाले हैं, तो वीडियो को दोस्तों पूरा ज़रूर देखिएगा। उससे पहले अभी तक अगर आपने दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। So friends, Protean e government technologies IPO का आज लास्ट डे है और आज दोस्तों ये इशू क्लोज हो जाएगा, कुछ ही घंटे बाकी है अब इस इशू के अंदर। दस रुपये की इसके फेस वैल्यू है, सेवन हंड्रेड एंड फिफ्टी टू से seven hundred ninety two rupees का प्राइस बैंड है। एटीन शेयर्स आपको मिल रहे हैं एक लॉट के अंदर। इस आईपीओ का दोस्तों जो इशू साइज है वो four ninety point three three crore का है और ये आईपीओ पूरा का पूरा ऑफर फॉर सेल है। इसमें कंपनी ने अपने एम्प्लॉयज़ के लिए सेवेंटी फाइव रुपीज़ पर शेयर का डिस्काउंट रखा है और याद रखिएगा इसकी लिस्टिंग सिर्फ बीएसई पर होने वाली है। जो अभी तक का दोस्तों सब्सक्रिप्शन आया है वो ऐसा नहीं कि बहुत ज़्यादा दिख रहा है। क्यू आई बीज ने अभी तक सिर्फ छः गुना सब्सक्राइब किया है। अब ये देखना कि क्यू आई बीज टोटल मिलाकर कितना इस आईपीओ के अंदर एप्लीकेशन लगाते हैं, छः गुना तो काफ़ी कम दिख रहा है। बट हाँ ये है कि क्यू आई बीज आखिरी के एक आधे घंटे के अंदर भी बहुत कुछ कर जाते हैं। तो let's see कितना पैसा निकल के आता है। नॉन इंस्टीट्यूशनल बायर्स की तरफ से ट्वेंटी टाइम्स के आसपास सब्सक्रिप्शन ऑलरेडी रिसीव हो चुका है। तो ये कह सकते हैं कि हाँ एच एन आईज की तरफ से तो पैसा आया है, जिसमें twenty point seven nine big H N Is and small H N Is की तरफ से twenty point five two times. जो रिटेल कैटेगरी है वो सात गुना के आसपास सब्सक्राइब हो चुकी है और जो कंपनी की एम्प्लॉय कैटेगरी है वो करीबन one point two two time subscribe हुई है। कुल मिला के अभी तक दोस्तों nine point four one times ये इशू सब्सक्राइब हुआ है एंड अभी तक कंपनी ने कंपनी को ऑलमोस्ट तीन हज़ार छः सौ दो सौ करोड़ के आसपास, थ्री थाउजेंड टू हंड्रेड करोड़ के आसपास रिसीव ऑलरेडी हो चुका है। तो let's see कितना सब्सक्रिप्शन निकल के आता है। अभी तक तो जैसा मैंने बताया कि सब्सक्रिप्शन की अगर आप पेज दिखेंगे तो थोड़ी सी स्लो दिख रही है। अगला फ्रेंड्स आईपीओ है Ask Automotive का। सो Ask Automotive IPO का आज लास्ट डे है और आज सॉरी सेकंड डे है और आज इस इशू के अंदर आप चाहे तो पैसा लगा सकते हो और कल का भी दिन बाकी है। इशू का प्राइस बैंड फ्रेंड्स कंपनी ने जो सेट किया है वो 268 से 282 रुपीज़ का है। 53 शेयर्स आपको मिलने वाले हैं एक लॉट के अंदर। 834 करोड़ का दोस्तों इस आईपीओ का साइज है, पूरा का पूरा ऑफर फॉर सेल है। इसमें लिस्टिंग, इसकी लिस्टिंग कहाँ होगी? दोनों एक्सचेंजेस पर होगी, बीएसई और एनएसई दोनों पर। अभी तक का जो करंट सब्सक्रिप्शन आया है वो देखा जाए तो क्यू आई बी ने कुल मिला के तक फाइव परसेंट के आसपास इस इशू को सब्सक्राइब किया है। नॉन इंस्टीट्यूशनल बायर्स ने one point two four times इस इशू को सब्सक्राइब किया है, जिसमें बिग एच एन ने करीबन ninety one percent and small H N ने almost one point eight nine time.
जो रिटेल कैटेगरी है वो 1.23 टाइम अभी तक सब्सक्राइब हो चुकी है एंड कुल मिलाकर जो इशू है वो 89 परसेंट सब्सक्राइब हो चुका है। ऐसा लगता है कि आज दोस्तों ये इशू फुली सब्सक्राइब हो जाएगा। अब डेफिनेटली आप इधर भी देखेंगे तो आपको ज़्यादा पैसा आता हुआ नज़र नहीं आ रहा है। देखिए इसके पीछे का एक रीज़न हम कह सकते हैं कि जो ऑलरेडी काफ़ी सारे आईपीओ खुले हुए हैं तो लिक्विडिटी का एक कंसर्न नज़र आ सकता है, इसमें कोई डाउट नहीं है, क्योंकि ESAF small finance के अंदर आपको पता ही है कि भरपूर पैसा गया है। तो let's see यहाँ पर कितना पैसा निकल कर आता है, because ESAF small finance का allotment आज आ सकता है, इसके बारे में भी आगे बात करेंगे। अगले दोस्तों आईपीओ एक एसएमई जिसके बारे में काफ़ी चर्चा हो रही है वो है Rox hitech. Rox hitech एक एसएमई आईपीओ है और इसका आज सेकंड डे है। Eighty two eighty three rupees का प्राइस बैंड है, सिक्सटीन हंड्रेड शेयर आपको मिल रहे हैं एक लॉट के अंदर। Almost fifty four point four nine crore का इस इशू का साइज़ है, जिसमें से forty nine point nine five crore का फ्रेश इशू और बाकी का बचा हुआ ऑफर फॉर सेल है। याद रखिएगा इसकी लिस्टिंग सिर्फ एक ही एक्सचेंज पर होगी जो है नेशनल स्टॉक एक्सचेंज। अब अगेन हमेशा मैं आपको एसएमईज में कहता हूँ कि एसएमईज में पहले खुद समझिए कंपनी को, उसके बाद जाके ऐसा लगाइए, because SMEs दिखते तो बहुत शानदार है कि पैसा वाह बहुत बनेगा, बट याद रखिए जब नहीं बनता है और जब पैसा जाता है तो बहुत दुख होता है। हाँ ये कह सकते हैं कि कुछ कंपनीज होती है अपने आप में लाजवाब, और हो सकता है कि रॉक्स हाईटेक भी काफ़ी लाजवाब कंपनी है, उसमें कोई डाउट नहीं है। बट यहाँ पर याद रखिएगा जो सब्सक्रिप्शन आ रहा है वो इतना ज़्यादा है कि allotment आना तो बहुत ही मुश्किल है। 8.29 टाइम दोस्तों कुल मिला के अभी तक क्यूआईबी सब्सक्राइब कर चुके हैं, 31.16 टाइम एचएनआई सब्सक्राइब कर चुके हैं एंड 60.79 टाइम रिटेल सब्सक्राइब कर चुके हैं। अभी तो याद रखिए एक दिन और बाकी है और अभी तो कुछ घंटे और बाकी है आज के। अभी तक 41 टाइम्स दोस्तों ये इशू सब्सक्राइब हो चुका है और 1410 करोड़ तो इसी आईपीओ ने अभी तक रिसीव कर लिया है। तो आप कह सकते हैं कि देखिए एक मेन बोर्ड आईपीओ खुला हुआ है, उसमें अभी तक इतना पैसा निकल के नहीं आया दो दिनों में जितना सिर्फ एक एसएमई में आ चुका है। तो ये आपको समझना पड़ेगा कि एक डिफरेंस होता है। कुछ अच्छी कंपनीज अगर आ जाती है तो उसके अंदर पैसा भरपूर आता है एंड allotment मिलना बहुत मुश्किल होता है। बट अगेन मैं ये कहूँगा कि कोई भी एसएमई में पैसा लगाने से पहले, भले वो एसएमई हो या फिर मेन बोर्ड हो, दोनों ही की बात करते हैं, दोनों में पैसा लगाने से पहले एक बार खुद की स्टडी ज़रूर करिए ताकि आपको समझ में आए कि एग्जैक्टली कंपनी करती क्या है। कि आप पैसा आग बंद करके अगर लगा रहे हैं सिर्फ ग्रे मार्केट को देखकर तो बिल्कुल ऐसा ना करें, because company के बारे में आपको जानकारी होनी चाहिए, तभी याद रखिए आप उसके बारे में लॉन्ग टर्म का भी विचार कर पाएंगे। अगर सिर्फ लिस्टिंग गेन के लगा रहे हो और लिस्टिंग गेन भी सिर्फ ग्रे मार्केट देख के, तो ये बिल्कुल आपकी गलत स्ट्रैटेजी है, मैं आपको ये साफ बात कहूँगा। अब फ्रेंड्स बात करते हैं ग्रे मार्केट पे। तो ग्रे मार्केट में सबसे तो टाटा टेक के ऊपर चर्चा करते हैं। टाटा टेक के ऊपर सोर्सेज से खबर आ रही है, अगेन कोई कंफर्मेशन नहीं है, बट ऐसा माना जा रहा है कि इस हफ्ते सैटरडे को हो सकता है कि कंपनी आरएचपी फाइल कर दे। तो इसका मतलब ये कि अगर कंपनी आरएचपी फाइल कर देती है तो हो सकता है कि अगले दो हफ्तों के अंदर आपको आईपीओ भी ओपन होता हुआ नजर आ जाए। ये अपडेट डेफिनेटली बड़ी है, बट अगेन कोई कंफर्म नहीं है, तो उस बात का आपको खासतौर पर ध्यान रखना है। बट हाँ ये है कि हाँ ये जब इशू अगर ओपन हो जाता है तो अपने आप में one of the most awaited IPOs आपको ओपन होते हुए नजर आएंगे मार्केट्स के अंदर। अगला है दोस्तों कल्याणी कास्टेक, एक बीएसई एसएमई इशू है, ऑलमोस्ट पचास रुपये इसकी करंट ग्रे मार्केट चल रही है। ये आईपीओ आज से ओपन हुआ है और ये दोस्तों ओपन रहेगा, ऑलमोस्ट छत्तीस परसेंट ऊपर इसकी करंट ग्रे मार्केट प्रीमियम चल रही है। याद रखिएगा वन थर्टी नाइन रुपीज़ का इसका प्राइस बैंड है। Ask automotive grey market में थोड़ी सी फॉल देखने को मिली है, almost seventeen point seven three percent अभी चल रही है, टू एटी टू रुपीज़ का इसका प्राइस बैंड है।
ये इशू का आज सेकंड डे है। रॉक्सी हाईटेक बहुत अच्छा सब्सक्रिप्शन रिसीव हो रहा है, इसमें कोई डाउट नहीं है और ग्रे मार्केट भी अपने आप में काफ़ी दमदार नजर आती है, ऑलमोस्ट 108% ऊपर। एंड इस आईपीओ का दोस्तों आखिरी दिन कल होने वाला है। अगला है दोस्तों Sunrest life sciences, eighty four rupees का इसका प्राइस बैंड है। याद रखिएगा सिर्फ N S E S M E issue है। एटी फोर रुपीज़ का इसका प्राइस बैंड है, जैसे मैंने अभी आपको बताया। आईपीओ का साइज 10.85 करोड़ का है और ऑलमोस्ट 20% ऊपर इसकी करंट ग्रे मार्केट चल रही है। 7 से 9 नवंबर के बीच में दोस्तों ये जो इशू है वो बेसिकली ओपन हो चुका है। आज सेकंड है एंड इसका आखिरी दिन कल 9 नवंबर को है। अगला है प्रोटीन ई गवर्नमेंट टेक्नोलॉजी, जैसे आपको अभी हमने बताया जो सब्सक्रिप्शन है वो ऑलमोस्ट 10 गुना के आसपास पहुंच चुका है। ग्रे मार्केट 10% के आसपास है, अभी गिरावट ज़रूर देखने को मिली है। लग रहा था कि थोड़ी बहुत ग्रे मार्केट में तेज़ी आएगी, बट अगेन वापस से ग्रे मार्केट 10% पर पहुंच चुकी है। इसका मतलब ये है कि आपको ग्रे मार्केट फिर गिरती हुई नजर आ रही है। याद रखिएगा इस आईपीओ का आखिरी दिन आज होने वाला है। अगला है दोस्तों इस आईपीओ, आईपीओ का नाम है Baba food processing. IPO close हो चुका है, कल आखिरी दिन था इस आईपीओ का, यानी 7 नवंबर को। अब अलॉटमेंट आने वाला है 10 नवंबर को। हो सकता है कि यहाँ अलॉटमेंट आज भी आ जाए, कोई बहुत बड़ी बात तो है नहीं, बट अगेन अभी तक 10 तारीख की इसकी ऑफिशियल डेट है। 21% करंट ग्रे मार्केट है, ऑलमोस्ट 70 टाइम्स के आसपास सब्सक्राइब हुआ था। ESAF small finance bank 35% grey market चल रहा है। अलॉटमेंट क्या आज आने वाला है? मोस्ट लाइकली दोस्तों अलॉटमेंट आज आ जाएगा बाय टेन पी एम और मिडनाइट में ये कह सकता हूँ कि हो सकता है कि और लेट भी आ जाए, कोई बहुत बड़ी बात नहीं है। बट ये है कि क्योंकि देखिए लिंकन टाइम इसका रजिस्ट्रार है और लगातार लिंकन टाइम ने अलॉटमेंट टी प्लस वन के अंदर दिया है, तो हो सकता है कि ESAF small finance का भी आ जाए। बट अगेन कोई कंफर्मेशन तो नहीं है इसको लेकर कि क्या 100% आ जाने वाला है। बट ये है कि जिस तरीके से हमने प्रीवियस I P Os देखे हो, जिस तरीके से काफ़ी सारे I P O लगे हुए इन लाइन, I think हो सकता है इसका अलॉटमेंट आज ही आ जाए। अगला है दोस्तों micro pro software solutions, N S E S M E issue, almost eighty one rupees का इसका प्राइस बैंड है और 5 रुपये की इसकी ग्रे मार्केट है। याद रखिएगा ये जो इशू है वो क्लोज हो चुका है और अलॉटमेंट इस आईपीओ का 10 तारीख को आने वाला है। वैसे आज एक आईपीओ की लिस्टिंग होती है जिसका नाम था सार tele venture. Ninety six percent current grey market premium थी, लेकिन लिस्टिंग 90% ऊपर होती है। ये ज़रूर है कि अच्छा खासा पैसा बना है, बट अगेन याद रखिए ग्रे मार्केट के ऊपर हमेशा मैं कहता हूँ कि आग बंद करके भरोसा कृपया करके ना करें, क्योंकि जो कल होनासा कंज्यूमर में हुआ वो भी एग्जैक्टली यही था कि ग्रे मार्केट 7-8% ऊपर लिस्टिंग दिखा रही थी, बट लिस्टिंग 1% ऊपर हुई। तो कभी कभार ग्रे मार्केट जो है वो गलत होती है और इसीलिए कंपनी के बारे में पढ़ना आपका बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो इस वीडियो में इतना ही था। होपफुली आपको वीडियो बढ़िया लगा होगा। Thank you friends for watching this video.